आजकल के ज़्यादातर किसान मौसम आधारित परंपरागत खेती पर ही निर्भर हैं, जिसका नतीजा है कि बाढ़ हो या सुखाड़, उससे किसान की खेती बर्बाद होती है और किसान की आर्थिक रीढ़ टूट जाती है। लेकिन रक्सौल के एक किसान मौसम आधारित परंपरागत खेती छोड़कर आधुनिक तकनीक से खेती करके लाखों कमा रहे हैं। भारत नेपाल के सीमा के पास अवस्थित है पंटोका गांव। इसी गांव के एक किसान हैं विनोद पटेल। इन्होंने ढाई एकड़ खेत में ड्रैगन फ्रूट्स, मौसमी सेब, संतरा, नाशपाती, एप्पल, बेर सहित विभिन्न तरह के फल के पेड़ लगाए हैं। वैज्ञानिक भाषा में इसे सुपर फूड के नाम से जानते हैं। ये फल रक्सौल के मंडियों से लेकर नेपाल के मंडियों तक भेजकर लाखों कमा रहे हैं। किसान विनोद पटेल के इस मेहनत की सराहना मोतिहारी के तत्कालीन डीएम शीर्षत कपिल अशोक ने भी खेत में पहुंचकर किया था। इसके बाद विनोद पटेल को इस आधुनिक फल की खेती करने में प्रेरणा ज्यादा मिली। अब विनोद पटेल फल की खेती करके खुद तो कमाते ही हैं और आसपास के किसान भी यहाँ सीखने के लिए रोज आ रहे हैं।
और खेती में क्या फ़ायदा है किसान को? धान और गेहूं में जो उपज है बरसात के ऊपर निर्भर रहना पड़ता है और ये खेती फ़ायदेमंद है। सरकार का भी अनुदान बढ़िया है और फ़ायदे का सौदा है किसान के लिए। किसान जो भी करता है अपने फ़ायदे के लिए करता है। कुछ इसका बेनिफिट है, सुपर फूड है ये सर। ये किसी को खाने के लिए सुपर फूड का मतलब ये हुआ कि सारे विटामिन मिनरल इसमें उपलब्ध है। डायबिटीज़ का रोगी खाए चाहे कोई खाए, कोई नुकसान नहीं है इसका, इसलिए सुपर फूड कहा जाता है इसको।
कौन कौन सा प्लांट लगाए हैं और आप?
अभी हम लगाए सर मौसमी, संतरा और एप्पल भी बढ़िया आया था, एप्पल का भी बढ़िया आया था, सौ पौधा एप्पल का लगाए हैं। कुछ परसीमन है, फिर प्रजाति का जो जैपनीज फल होता है वो भी लगाए हैं। उसके अलावा कुछ जामुन लगाए हैं और आंवला भी लगाए हैं।
वहीं इनके खेतों में फल की खेती सीखने आए किसान अशोक कुमार सिंह कहते हैं कि अब परंपरागत खेती में फायदा नहीं है। अपने जमीन पर फल की खेती हो तो हिमाचल एवं कश्मीर पर निर्भर नहीं रहना पड़ेगा, हमारी आमदनी भी बढ़ेगी।
हम भी किसान हैं, रामगढ़वा मेरा बगल में घर हुआ। तो विनोद जी हमारे बहुत पुराने मित्र हैं, ये पहले से खेती कर रहे हैं, तो थोड़ा जब जब पुराने हो गए तो इनसे जानना है जो कैसा कमर्शियल दृष्टि से यह खेती कैसा रहेगा। अभी मैं इनसे जानकारी ले रहा हूँ जो इसकी कितनी खेती हम करें।
darsh news के लिए मोतिहारी से प्रशांत कुमार की रिपोर्ट।